नाइन IMO की बुक olympiad mathematics के रिगार्डिंग चैप्टर सेवन ट्रायंगल आज हम स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर वन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर वन में आपके पास दो ट्रायंगल कांग्रुएंट दे रखी हैं। एक ट्रायंगल है A B C that is congruent to P Q R तो आपको इन चारों ऑप्शन में से बताना है कि कौन सी ऑप्शन सेट बैठ रही है। तो बिल्कुल सीक्वेंस में चलिए, इसका मतलब क्या होगा? A B is equal to P Q B C equal to Q R और C A is equal to R P C A is equal to R P तो इस मेरे पास ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में देखें तो क्वेश्चन नंबर टू में भी बच्चों आपके पास एक ट्राइंगल दे रखी है ए बी सी अगर ए बी सी एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है आइसोसेलेस ट्राइंगल में students A B is equal to क्या होता है? ए सी यानी कि कोई भी अगर आइसोसेलेस ट्राइंगल है तो उसकी दो साइड्स इक्वल होंगी और कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स भी इक्वल होंगे और साथ के साथ ए पी आपको एक बाइसेक्टर दे रखा है तो एंगल वन और एंगल टू भी क्या होंगे? इक्वल होंगे। तो मैं अगर बात करूँ अच्छा यहाँ पर मुझे ये बताना है, ये एंगल पी बी सी की कंडीशन बतानी है भाई, ये एंगल पी बी सी इतना सा एंगल किसके इक्वल होगा? तो अगर मैं ये ट्राइंगल लूँ in triangle A P B and triangle A P C है ना? तो इन दोनों ट्राइंगल को अगर मुझे कंगुरेंट प्रूफ करवाना है, ये वाली ट्राइंगल और ये वाली ट्राइंगल तो ऑब्वियस सी बात है स्टूडेंट्स हमें यहाँ पर तीन चीज़ें इक्वल प्रूफ करवानी पड़ेंगी। तो तीन चीज़ें कौन कौन सी इक्वल है? देखो ए बी और ए सी तो गिवन है। एंगल वन और एंगल टू भी गिवन है, इन दोनों ट्राइंगल में आ रहा है। ए पी और ए पी में यहाँ पर कॉमन ले रही हूँ तो यहाँ पर दोनों ट्राइंगल क्या हो जाएँगी? कांग्रुएंट हो जाएँगी। अब ये दोनों ट्राइंगल अगर कांग्रुएंट हो गई तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स भी इक्वल हो जाएँगे। क्या बचा? मैं लिख सकती हूँ कि B P equal to P C हो जाएगा। अगर B P equal to P C है, दो साइड इक्वल है तो इनके कॉरस्पॉन्डिंग जो एंगल्स हैं वो भी क्या हो जाएँगे? इक्वल हो जाएँगे। यानी कि मैं ये कह सकती हूँ कि angle P B C is equal to angle P C B तो option A will be the correct answer. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। देखो इन सारे क्वेश्चंस में ना आप लोगों को कांग्रुएंसी की हेल्प से ही ये सारे क्वेश्चंस आपको इक्वल प्रूफ करवाने पड़ेंगे ना। क्वेश्चन नंबर थ्री, हालाँकि इसमें से कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी आएँगे जिन्हें आप लाइंस एंड एंगल्स वाले जो चैप्टर में हम लोगों ने जो आइडेंटिटीज़ लगाई हैं उनसे भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ इस चैप्टर में हम लोग बहुत ईजी वे में कांग्रुएंसी के हेल्प से ही हम इन क्वेश्चंस को करने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करेंगे। चलिए अब यहाँ पर आपके पास एक क्वाड्रिलेटरल दे रखा है, कुछ आपको आपके पास चीज़ें दी हुई हैं और कुछ चीज़ें मिस हैं। जो मिस है वो हमें निकालनी है, एंगल एक्स और एंगल वाई के बारे में हमें बताना है। आ, इसके अलावा यहाँ पर इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, बस ये चीज़ ज़रूर गिवन है कि अगर मैं ये वाली ट्राइंगल पकड़ती हूँ ए बी सी, ए बी सी अगर मैं ट्राइंगल पकड़ती हूँ तो यहाँ पर ये दोनों एंगल 90 डिग्री के हैं, ठीक है, और ये दो साइड्स इक्वल दे रखी हैं और मुझे यहाँ से, और इसके अलावा मेरे को ये छोटी सी जानकारी है कि ये एंगल 37 डिग्री है, मुझे एक्स निकालना है। चलिए एक्स निकालने के लिए मैं इन दोनों ट्राइंगल को लेती हूँ, फिर देखते हैं क्या बनता है। In triangle A B L, इसको मैं एल मान लेती हूँ, और and triangle A C L. एक चीज़ और ध्यान में रखिएगा, अगर आप यहाँ से ए बी एल उठा रहे हैं ना तो यहाँ से आप ए एल सी मत उठा लीजिएगा, जिस वे में आप इधर से जा रहे हैं ना उसी वे में ही आप दूसरी जो ट्राइंगल है वो लेंगे, ठीक है। अब आप इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से देखिए, यहाँ पर क्या क्या चीज़ें इक्वल हो सकती हैं इस ट्राइंगल और इस ट्राइंगल में। एक तो स्टूडेंट्स आपके पास ए बी और ए सी ये गिवन है, ये गिवन है। इसके अलावा ये एंगल, अच्छा ये एल है लिख लीजिएगा। इसके अलावा एंगल वन और एंगल टू इक्वल है ईच 90 डिग्री, ईच 90 डिग्री। हालांकि ये चीज़ यहाँ पर लिखी नहीं गई है, आ, लिखी नहीं गई है तो हम इसको अपनी तरफ से नहीं ले सकते हैं, तो इसको नहीं लेते हैं, ये गलत है। ये हम लिखा नहीं है तो फिर हम लेंगे ही क्यों। या फिर एक काम करते हैं, हम लोग ये ट्रायंगल ये पूरी नहीं लेते हैं, ये ये पूरी पूरी ट्रायंगल ले लेते हैं, पूरी पूरी ट्रायंगल ले लेते हैं, इसका बेनिफिट होगा, मैं बताती हूँ, क्योंकि हमारे पास तीनों चीज़ें इक्वल आ जाएंगी बड़े आराम से, ठीक है। In triangle A B P, in triangle A B D and triangle A C D. देखो बच्चों ये वाली लाइन इस लाइन के इक्वल है, A B equal to A C given है, B P equal to P C given है, B P equal to P C given है। अब आप कैसे कह सकते हो कि ये गिवन है, देखो सिंबल दे रखे हैं ना, ये दोनों इक्वल हैं, ये देखो, ठीक है। इसके अलावा बीच वाली ये line A D equal to A D ये कॉमन है। मैंने दोनों अलग अलग ट्रायंगल इसलिए नहीं ली क्योंकि यहाँ पर कहीं लिखा नहीं है कि ये एंगल 90 डिग्री के है, हम अपनी ऑब्जर्वेशन नहीं रख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर बच्चों ये दोनों ट्रायंगल आपके पास क्या आ गई, कंगुरेंट आ गई, साइड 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 से, ठीक है जी, सर कंगुरेंट आ गई। तो अगर ये इक्वल हैं तो मैं यहाँ पर ये कह सकती हूँ कि ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल हो जाएगा और ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल हो जाएगा, यानी कि एक्स थर्टी सेवन डिग्री हो जाएगा और एंगल वाई ये वाला एंगल सेवेंटी डिग्री के इक्वल हो जाएगा। तो ये तो सीधा ही आंसर आ गया है, तो इसका ऑप्शन बी आंसर आ जाएगा। इजी है ना ये वाला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में भी आपके पास बच्चों यहाँ पर दो ट्रायंगल दे रखी हैं और बताना है कौन कौन सी करेक्ट है। देखो ये है तीन, थ्री इधर है, थ्री इधर है, तो मैं लिख सकती हूँ कि ए बी इधर लिखेंगे और डी ई इधर लिखते हैं। चलो यहाँ पर है बी सी, बी सी है फोर और इधर है एफ। अगर अपन इसको ई अच्छा ये आना चाहिए मेरे पास। ए बी तो मैंने पहले तीन लिख दिया तो उसके सामने मैंने ये तीन ऐसे भी लिख सकते थे, ये ऐसे भी लिख सकते थे, ई डी भी लिख सकते हैं और डी ई भी लिख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने बी सी, ये बी सी तो बन रही है मेरे पास चार, लेकिन इधर से मुझे डी ई लिखना है, डी ई तो डी एफ़ लिखना है, तो ये वाली ट्राइंगल बनेगी, तो ये वाली ट्राइंगल बनेगी मेरे पास, इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी। देखो ये हमें सीक्वेंस जो है ना, ये तो सीखनी ही पड़ेगी कि कांग्रुएंसी कैसे लिखनी है, ठीक है। तो ये आप डी ई पहले लिख लीजिएगा और ई डी भी लिख लीजिएगा, लेकिन आगे मुझे डी एफ चाहिए ना, तो डी एफ तो बन नहीं रहा, ई एफ बनेगा। अब ई एफ तो चार नहीं है ना, ई एफ तो चार नहीं। अब देख लो यहाँ पे ए सी जो कि गिवन नहीं है ऐसे है, ऐसे ही अगर अपन यहाँ से चले हैं तो ई एफ ये भी गिवन नहीं है, ये प्रैक्टिस से होगा। Question number fifth, question number fifth में देखिए गिवन फिगर में आपके पास ए ई और ई डी जो है वो गिवन है, ए ई और ए डी गिवन है, ए ई और ई सॉरी ए ई और ए डी गिवन है इक्वल, और बी डी, बी डी ये वाली is equal to C E ये भी इक्वल गिवन है। अच्छा, अब हम लोगों ने ये बताना है कि इसमें से क्या चीज़ आपके सामने सही बैठ रही है। तो बच्चों इस चीज़ के लिए देखो, अगर मैं ये कहूँ कि A E is equal to A D है और साथ के साथ मैं ये कहूँ कि C E equal to B D है, और मैं इधर से ए ई में, ये ए ई में अगर मैं सी ई ऐड कर दूँ, क्योंकि दोनों इक्वल हैं तो मैं ऐड कर सकती हूँ, और ए डी में बी डी इक्वल ऐड कर दूँ, ये बन जाएगा आपके पास ए सी और ये बन जाएगा आपके पास ए बी, यानी कि A C equal to A B, ये मेरे पास इक्वल आ गया, ये मेरे पास इक्वल आ गया। अच्छा चलिए अब आगे देखते हैं। अब देखते हैं वो कह रहे हैं कि कौन कौन से ट्राइंगल आपको लगता है कि इक्वल हो सकती हैं। अब अगर मैंने ये दोनों ट्राइंगल पकड़ी, इन ट्राइंगल ए ई बी, ये वाली ट्राइंगल पकड़ ली मैंने ए ई बी, ये वाली देखो ए ई बी, ये वाली ट्राइंगल पकड़ी, और दूसरी मैंने ये वाली ट्राइंगल पकड़ी and triangle A D C, ये दोनों ट्राइंगल पकड़ ली। अब इन दोनों, ये देखो ये वाली, ये ध्यान से थोड़ा सा इसको क्लीन कर ले, तो आप देख पा रहे हैं एक ट्राइंगल मैंने ए ई ए ई बी ली और ऊपर से एक ट्राइंगल मैंने ये वाली ले ली है A D C, A D C. अब इन दोनों ट्राइंगल में देखो, ये एक मैंने ये वाली ट्राइंगल ली है ए ई बी और एक मैंने ली है ए डी सी। इन दोनों में देखो कौन कौन सी चीज़ें हमारे पास इक्वल जो है वो आ रही हैं। एक तो है इसमें A E equal to A D, ये गिवन है। इसके अलावा हमारे पास ये एंगल ए दोनों में ही आ रहा है, तो angle A angle A common लिख सकते हैं हम लोग।
उसके अलावा अभी मैंने प्रूफ करवाया है कि A B equal to A C है, ये हम लोगों ने प्रूफ किया है। तो ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगी, ये दोनों ट्रायंगल आपके पास कांग्रुएंट हो जाएंगी साइड एंगल साइड से। अगर ये दोनों ट्रायंगल आपके पास कांग्रुएंट हैं और यहाँ पर मेरे पास ये ट्रायंगल कांग्रुएंट आ गई है, ए बी, ए ई बी और A D C, option B मेरा आंसर करेक्ट आ गया है। अच्छा, अब आप बोलेंगे कि और भी तो इसको भी तो ले सकते थे, हाँ तो भाई इसको भी लेके करके देख लो ना। ये वाली ट्रायंगल बी ई सी और बी सी डी, इसको भी करके देख लेना। अगर ये कांग्रुएंट आ रही है तो इसको भी करके देख लेना। लेकिन हमारे पास जो ऑप्शन आई है वो कौन सी आई है, ऑप्शन बी आई है। आप इसको भी ट्राई करिएगा, ऑप्शन ए को भी। Question number six, question number six में आपके पास क्या दे रखा है, इसमें यहाँ पर कहा है कि A B equal to A C है, ए डी मीडियन है। अगर ए डी मीडियन है तो ये जो एंगल बनेंगे ना, ये वाले एंगल, ये वाले एंगल क्या होंगे, मीडियन है तो ऑपोजिट साइड, ऑपोजिट साइड को जो मीडियन होती है वो दो इक्वल पार्ट्स में बांटती है। यानी कि यहाँ पर मेरे पास, यहाँ पर मेरे पास ये देखो, ये ए डी अगर मीडियन है तो B D equal to D C होगा, B D equal to D C होगा। और साथ में आपके पास A B equal to A C ये गिवन है, ठीक है। अगर मैं ये दोनों ही ट्राइंगल ले ही लूँ in triangle A B D, क्योंकि उसने यही कहा है ना कि ये दोनों को कांग्रुएंट बताना है हमें, लेकिन कौन से क्राइटेरियन से है वो बताना है। दो साइड्स हो गई हैं, तीसरी ए डी और ए डी कॉमन आ रही है तीनों में, दोनों में ए डी और ए डी कॉमन, तो साइड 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 वाले पैटर्न से ये दोनों ट्राइंगल कांग्रुएंट हो जाएंगी ना। Question number seven, question number seven की बात करें तो यहाँ पर हमें भी, यहाँ पर भी हमें कांग्रुएंसी रूल बताना है। दोनों ट्राइंगल ये वाली लेनी है और ये वाली लेनी है। देखो एक तो एंगल इक्वल है, एक साइड इक्वल है और तीसरी साइड कॉमन आ रही है, तो साइड एंगल साइड से ये भी इक्वल हो जाएगा ना, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ना। Question number eight, question number एक एट की बात करें तो यहाँ पर उसने कहा है भाई दो ट्राइंगल है आपके पास, एक तो है डी ई एफ और दूसरी है पी क्यू आर। अब यहाँ पर उसने कहा है कि ये जो डी ई है वो डी एफ के बराबर है, एंगल एफ और एंगल पी बराबर है, एंगल एफ और एंगल पी, अच्छा एंगल एफ और एंगल पी इक्वल हैं, एंगल ई, एंगल ई और एंगल क्यू इक्वल है, एंगल ई और एंगल क्यू इक्वल है, एंगल ई और एंगल क्यू इक्वल है। तो एक चीज़ कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर, एंगल ई और एंगल क्यू इक्वल है। ये देखो बच्चों, ये देखो एंगल ई के सामने क्यू लिख दिया, एंगल ई के सामने एंगल क्यू लिख दिया, एंगल एफ और एंगल पी इक्वल है तो मैं एंगल एफ के सामने पी लिखती हूँ, ठीक है, एंगल एफ के सामने पी लिखते हैं और यहाँ आर लिखते हैं, यहाँ हम लोग आर लिख देते हैं। अच्छा, अब क्या बताना है, the two Triangles are, तो दोनों ट्रायंगल क्या हैं, दोनों ट्रायंगल के बारे में आप क्या कंडीशन जो है वो दे सकते हैं। देखो अगर मैं यहाँ पर ये कहूँ कि angle P is equal to angle Q है, angle P is equal to angle Q है, आ, कैसे ये कह सकते हैं? देखो ये कैसे कह सकते हैं, देखो उसने कहा है एंगल ई जो है वो एंगल क्यू के बराबर है और एंगल एफ जो है वो एंगल पी के बराबर है, और एंगल ई और एंगल एफ बराबर हैं, क्यों है, क्यों बराबर है? क्योंकि हमारे, हमें ये गिवन है कि D E equal to D F है। अगर दो साइड्स इक्वल है ट्राइंगल की तो उनके कोरस्पॉन्डिंग अपोजिट एंगल्स भी क्या होंगे, इक्वल ही होंगे। अगर ई और एफ इक्वल है तो हम कह सकते हैं कि पी और क्यू भी इक्वल हो जाएँगे। पी और क्यू इक्वल है स्टूडेंट्स तो इनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड्स, पी के सामने कौन सी साइड है, आर क्यू, और क्यू के सामने कौन सी साइड है, पी आर। कौन सी साइड है, पी आर। तो ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बन गई, पी क्यू आर, या फिर, अ, आप कुछ भी लिख सकते हो, आर पी क्यू, कैसे भी लिख लीजिएगा, is an isosceles triangle, isosceles triangle बन गई। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो, क्योंकि ये ऐसा कुछ नहीं कहा गया है, हमें केवल दोनों ट्रायंगल में दो एंगल्स इक्वल दिए हुए हैं, है ना जी, दो दो एंगल्स इक्वल दिए, इसके अलावा हमें और कुछ भी गिवन नहीं है। तो ऑप्शन ए फिट बैठेगी यहाँ पर, ऑप्शन ए जो है वो फिट बैठेगी यहाँ पर ना। Question number nine, question number nine आप खुद ट्राई कीजिएगा, बहुत इजी है, इसमें कुछ भी नहीं है, केवल इससे आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाएगी ना। क्वेश्चन नंबर टेन आज का लास्ट क्वेश्चन लेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन में आपके पास क्या दे रखा है कि एक ट्रायंगल है A B C, A B C एक ट्रायंगल है, इसमें बोला है कि ए डी एक एल्टीट्यूड है, एल्टीट्यूड का मतलब नाइन्टी नाइन्टी डिग्री के ऊपर लाइन जो है वो कट कर रही है। बी ई एक एल्टीट्यूड है और सी एफ बी एक एल्टीट्यूड है, ninety degree ninety degree ninety degree ninety degree. अब वो क्या कहना चाह रहा है, वो कहना चाह रहा है कि ए सी और बी सी क्या इक्वल होंगे, क्या ए डी और ए डी और ए बी, देखो ये तो पॉसिबल ही नहीं होगा, मैं आपको पहले ही बता दूँ, ये लाइन ए डी और ए बी इक्वल नहीं होंगे, ठीक है। ए बी ए बी और सी एफ, ये भी पॉसिबल नहीं होगा, ये पॉसिबल होगा ए बी और ए सी। देखो कुछ चीज़ें ना ट्रायंगल के चैप्टर में वहाँ पर आपको लॉजिकली दिमाग से करनी पड़ेंगी। आप अगर वहाँ सोचने बैठ जाओगे भैया ये भी ऑप्शन करके देख लूँ, ये भी ऑप्शन करके देख लूँ, तो नहीं, जितनी आप लोगों ने इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी होगी ना तभी आप ये क्वेश्चन वहाँ पर अटैम्प्ट करके आ पाओगे। तो प्रैक्टिस करिएगा बच्चों। अच्छा ये होगा होगा कैसे मैं आपको बता देती हूँ। अब मैं यही सपोज कर लो, यही मान लो कि आपने इसको प्रूफ करना है और अगर आपने एनसीईआरटी का ये चैप्टर किया है, I am damned sure in in questions को आप वहाँ पर डायरेक्टली टिक करके आओगे बिना कुछ किए, है ना। चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखो बच्चों, अगर मैं ये ट्राइंगल लेती हूँ बी सी, ये वाली ट्राइंगल बी सी ई, ये वाली ट्राइंगल, और इधर से मैं लेती हूँ B C F, triangle B C E and triangle B C F, मैं दो ट्राइंगल लेती हूँ। तो इन दोनों ट्राइंगल में बच्चों आपके पास क्या आ रहा है, बी सी और बी सी कॉमन आ रहा है, बी सी और बी सी क्या आ रहा है, कॉमन आ रहा है। एंगल वन और एंगल टू क्या आ रहे हैं, ये नाइन्टी नाइन्टी डिग्री के आ रहे हैं। एंगल वन और एंगल टू ईच 90 डिग्री आ रहा है। और इसके अलावा यहाँ पर आपके पास एक चीज़ और इक्वल आ रही है, वो कौन सी इक्वल आ रही है, क्योंकि देखो यहाँ पर ये जो बी ई है, ये बी ई और सी एफ, बी ई और सी एफ जो है वो इक्वल है। अब मुझे कैसे पता चला ये इक्वल है, भाई ये गिवन है, एल्टीट्यूड है that are equal, तो ये भी इक्वल है, ये गिवन है। तो दोनों ट्रायंगल मेरे पास क्या हो जाएंगी, दोनों ही ट्रायंगल मेरे पास हो जाएंगी कांग्रुएंट साइड एंगल साइड से। अगर ये दोनों ट्रायंगल मेरे पास कांग्रुएंट हो गई तो ये वाला एंगल, एंगल बी और एंगल सी इक्वल आ गया, एंगल बी और एंगल सी इक्वल आ गया। अगर एंगल बी और एंगल सी इक्वल आ गया तो कोरस्पॉन्डिंग साइड्स भी क्या हो गई, इक्वल हो गई। ए सी और बी सी, सॉरी सॉरी एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, ए सी और ए बी इक्वल आया है ना, अरे एक सेकेंड, ए सी और देखो अभी गलत कर देना था, ये नहीं, आगे कुछ और भी प्रूफ करना है। ए सी और ए बी मेरे पास क्या आ गया, इक्वल आ गया। यहाँ तक आपको कहानी समझ में आ गई। इसी तरीके से अब देखो ए सी और बी सी इक्वल आ गया। अब मैं क्या करूँगी, इस डायग्राम को बनाते हैं एक बार दोबारा बड़े आराम से, ठीक है, और ये वाला एल्टीट्यूड बीच वाला। अब बस आप ये दो ट्रायंगल ले लीजिए, ये वाली दो ट्रायंगल ले लीजिए। इन दोनों ट्रायंगल में देखिए बच्चों, इन दोनों ट्रायंगल में ये वाली एंगल थ्री और एंगल फोर इक्वल है, एंगल बी और एंगल सी मैंने प्रूफ किया है, ए डी और ए डी कॉमन है, ठीक है। ये तीन चीज़ें मैंने इक्वल कर दी, तो ए बी और, अच्छा एक सेकेंड, मुझे क्या प्रूफ करना है, गलत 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 कर दिया। अच्छा मुझे ये प्रूफ करना है ना ए सी, तो उस तरीके से यहाँ तक तो देखो ठीक है। मुझे यहाँ पर ये प्रूफ करना है कि आ, ये जो ए सी है, ये वाली ए सी ए सी ये मुझे इक्वल टू प्रूफ करनी है बी सी के, है ना। ये देखो, तो अब मैं यहाँ पर जो दो ट्राइंगल लूँगी, ये है डी, ये है ई, ये है एफ। तो अब यहाँ पर हम लोग दो ट्राइंगल लेंगे जिनमें ये दो आती हूँ, एक तो ए सी इसमें आ रहा है, ए सी इसमें आ रहा है, ए सी इसमें आ रहा है। तो मैं ये एक ट्राइंगल ले रही हूँ, एक आ रहा है ए ए बी डी में, A B D, A B D, चलो लेते हैं, ए बी डी लेते हैं एक ट्राइंगल, तो ये वाली लेते हैं, और दूसरी हम लेते हैं बी ए ई, ये वाली एक ट्राइंगल लेते हैं, इन ट्राइंगल बी ए ई। अगर इन दोनों ट्राइंगल की बात करें तो इन दोनों ट्राइंगल में आपके पास, देखो बच्चों, इन दोनों ट्राइंगल में आपके पास एंगल थ्री और एंगल फोर ये वाले, ये दोनों 90 डिग्री के होंगे, एंगल ए और एंगल ए कॉमन होगा। उसके अलावा यहाँ पर आपके पास ये बी ई, ये है बी ई और सी एफ, ये दो ट्राइंगल लिए ना मैंने, बी ई और सी एफ, ये भी क्या होंगे, इक्वल होंगे, क्योंकि ये गिवन है, तो ये दोनों ट्राइंगल क्या हो जाएंगी, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगी। अगर ये दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गई तो मैं लिख सकती हूँ कि ए बी और बी सी इक्वल है, ए बी और बी सी इक्वल है, और ए बी किसके इक्वल है, ए बी ए सी के इक्वल है, तो मेरे पास आ जाएगा A C equal to B C, जो कि है मेरा ऑप्शन नंबर ए। देखो क्वेश्चन काफ़ी घुमावदार था, लेकिन करना तो पड़ेगा, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर आएगा। Thank you so much.